Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और अपने घर में खुशहाल होंगे। मैं हूँ आकांक्षा और आज मैं आप लोगों के साथ में एक अचार की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और बिना तेल का बनता है। तो यहाँ पर मैंने जो है तीन पाव नींबू लिया हुआ है और ये एक दो दिन पहले ही लेके आए थे, तो ऐसे पन्नी में करके रखा हुआ था फ्रिज में, तो इसको मैंने थोड़ी देर पहले फ्रिज से निकाल दिया था और इसको जो है पहले पानी से हम धो लेंगे। तो यहाँ मैंने बाउल में पानी ले लिया है और इसको इस तरीके से थोड़ा रगड़ रगड़ के हाथों से और धुल धुल करके एक प्लेट में रख लेंगे। तो ये वाला अचार इतना ज़्यादा अच्छा बनता है ना, मैंने पिछले साल बनाया था तो इतना अच्छा बना था कि जो है मतलब इतना पसंद आया कि मैं इसको दोबारा बना रही हूँ। तो आप लोग भी एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा अच्छा बनता है और इसके अंदर ज़्यादा सामान भी नहीं लगता है और बिना तेल का बनता है, तो इसलिए अच्छा रहता है, पेट के लिए भी फ़ायदेमंद होता है। तो सारे नींबुओं को मैंने धुल करके एक जो है इस तरीके से थाली में निकाल लिया है। और अगर जैसे धूप है तो आप इसको जो है एक दो घंटे के लिए धूप में रख दीजिए, तो इसका पानी जो है नीचे मतलब सूख जाएगा। पानी सूखने तक धूप में रखना है, ज़्यादा नहीं रखना है। और अगर धूप नहीं है तो इस तरीके से ये देखिए कपड़े से पोंछ लेंगे। तो धूप नहीं है, ये सारा प्रोसेस मैं रात में कर रही हूँ अभी, तो धूप की व्यवस्था नहीं है, तो बस मैं सूखे कपड़े से इसको अच्छी तरीके से पोंछ रही हूँ। मतलब मेन इसमें इसका मकसद यही है कि इसके अंदर ज़रा सा भी पानी नहीं होना चाहिए। अगर पानी होता है तो अचार बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। तो ये छोटी-छोटी सी बातें होती हैं जिसको ध्यान रखना ज़रूरी होता है। और जब अचार बन जाता है तब भी हमें इस चीज़ का ध्यान रखना होता है कि सूखे चम्मच से निकालना होता है, पानी के हाथ नहीं लगने चाहिए और बिना नहाए अचार को नहीं छूना चाहिए। अगर आप बिना नहाए छू लेते हैं या फिर जूठे बर्तन से निकाल लेते हैं या पानी वाले चम्मच से निकाल लेते हैं तो अचार जल्दी ख़राब हो जाता है। अगर आप छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपका अचार जो है वो सालों साल चलता रहेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो धुलने के बाद में फिर अच्छे से मैंने इसको पोंछ लिया है और उसके बाद इस तरीके से इसको चार टुकड़ों में कट कर लेना है और मतलब इसको अलग नहीं करना है, जुड़े रहने देना है क्योंकि इसके अंदर हमें फिलिंग भरनी है। इस वजह से आप चाहें तो इसके टुकड़े अलग भी कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं। एक नींबू हमारा ख़राब निकल गया था तो इसको मैंने अलग कर दिया है। और आप कोशिश कीजिएगा कि अच्छे नींबू जो मतलब नींबू अचार बनाने के लिए लाते हैं तो पतले छिलके वाला नींबू लाइएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, मतलब गलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो यहाँ पर मैंने सारे मसाले ले लिए हैं जो जो इसके अंदर डलेगा। तो यहाँ लिया मैंने काला नमक, सादा नमक, काली मिर्च का पाउडर, अजवाइन, जीरा और हींग।
तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे जो है अजवाइन निकाल ली है और थोड़ा सा जीरा ले लिया। मैं कोई यहाँ पे नाप नहीं ले रही हूँ, अंदाजे से मैं सारी चीज़ें डाल रही हूँ। आप चाहें तो मेज़रमेंट कर सकते हैं। और थोड़ी सी मैंने काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है, करीब एक बड़ा चम्मच होगा। और ये 200 ग्राम पैकेट का नमक है तो वो भी मैंने ले लिया, थोड़ा सा मैंने बचाया है। और जितना मैंने नमक, काला नमक लिया, उतना ही मैंने यहाँ पे सादा नमक ले लिया है। तो ये जितना ये मैं बना रही हूँ, ये तीन पाव नींबू में आज हो जाएगा। मतलब एक किलो नींबू के हिसाब से मैं बना रही हूँ। तो अभी उसमें थोड़ा सा नींबू कम है तो अगर ये मसाला मेरा बच जाएगा तो मैं थोड़ा सा नींबू और मंगा करके उसको पूरा कर दूँगी। साथ ही मैंने यहाँ पे हींग डाली और इस वाली रेसिपी में हींग ज़्यादा क्वांटिटी में जाती है तो इसीलिए थोड़ा सा ज़्यादा डालिएगा क्योंकि ये अचार पेट के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और अब जो है ये सारी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे क्योंकि नमक में थोड़ा सा जो काला नमक होता है ना तो उसमें थोड़ी सी डलियाँ डलियाँ सी रहती हैं तो उनको हाथों, हाथ से जो अच्छी तरीके से मसल देना है ताकि एक जगह ना रहे, सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएँ। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक सूखा डब्बा ले लिया है जिसको मैंने अच्छे से धो लिया है। अगर आपके पास कांच का बर्तन है तो आप कांच में ही रखिएगा, उसमें अचार ज़्यादा सुरक्षित रहता है। मेरे पास नहीं है, मेरे पास छोटा सा था तो मतलब ये नींबू ज़्यादा है, एक किलो के मतलब जार में नहीं आएगा, तो इसलिए मैंने ये वाला डब्बा ले लिया है। और पिछले साल मैंने ऐसे ही डब्बे में रखा था तो मेरा अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ था, अच्छा बना था, तो इसीलिए मैं इसी में रख रही हूँ। अब हमें क्या करना है, नींबू को ले लेना और ये जो हमने कट लगाए थे ना, इस कट के अंदर हमें ये सारा जो हमने ये मसाला बनाया है नमक, ये हमें भर देना है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से आप देख लीजिए, बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगती है, बहुत ईज़िली हो जाता है। बहुत हल्के हाथों से इसका जो मतलब ये कट है उसको खोलना है और ये इसके अंदर हमें डाल देना है और जो एक्स्ट्रा है उसको झाड़ देना है। ये देखिए तो बहुत ईज़िली बन जाता है, बहुत अच्छा बनता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारे नींबू जो हैं उनको भर लिया है और ये इतने ही हैं, मतलब मुझे और थोड़ा सा मंगा के डब्बा मुझे भरना है। तो अभी मैं क्या कर रही हूँ, जो ये इतना बच गया मसाला तो ऊपर से थोड़ा सा मैं ये नमक डाल रही हूँ इसके अंदर, क्योंकि ये जो नींबू है ना, इसको गलाने के लिए नमक की मात्रा ज़्यादा होती है, तभी नींबू अच्छे से गलता है। इतना जो ये बच गया इसको मैं डब्बे में करके रख दूँगी। तो थोड़ा सा नींबू और मंगा करके और मैं फिल करके इसके अंदर डाल दूँगी। तो ये डिब्बा मुझे भर के बनाना है। और ये देखिए बहुत ईज़िली बहुत कम समय में बन जाता है, बहुत कम सामान में बन जाता है। और नमक की क्वांटिटी हमेशा नींबू के अचार में ज़्यादा रहती है क्योंकि इसको गलाने में नमक ही मदद करता है और इसको प्रिजर्व भी करता है। और इसके अंदर कुछ भी एक्स्ट्रा डालने की ज़रूरत नहीं है। और ये मैंने पिछले साल बनाया था तो ये सारा ख़त्म हो गया। मैं आपको एक पीस दिखा देती हूँ, इतना अच्छा अचार बना था कि मन खुश हो गया। इसको चाहे आप अचार मतलब पराठे के साथ खाइए, पूरी के साथ खाइए या फिर जो है चावल के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना था और नुकसान भी नहीं करता है।
तो ये देखिए, इसने अपना जो है मतलब थोड़ा थोड़ा पानी छोड़ना शुरू कर दिया है। और इसे बंद करके बस आपको जो है धूप दिखानी है। तो करीब एक महीने लगातार इसको धूप में रखना पड़ेगा, तब जाके ये कहीं अचार खाने लायक तैयार होता है। तो अगर धूप नहीं है तो आप इसको ऐसे ही बंद करके रख दीजिए। जब धूप निकले तो इसको धूप में रख दीजिए। चार पाँच घंटे की डेली धूप इसको मतलब चाहिए, तभी अचार हमारा अच्छा बनेगा। अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ में, जिससे आपको सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलेंगी और आप हमारी वीडियो पहले देख पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you for watching, bye bye.